नमस्कार दोस्तों, मैं santosh patel स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। यदि आप Computer में कुछ नया सीखना चाहते हैं, Computer में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को subscribe करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन समय पर प्राप्त होता रहे। आज की वीडियो में हम MS Excel का एक बहुत ही पावरफुल टूल सीखने वाले हैं। MS Excel में यदि आपके पास एक बहुत बड़ा डेटाबेस है और उसमें से आप कुछ आवश्यक डेटा को अपने कंडीशन के आधार पर filter करना चाहते हैं, सर्च करना चाहते हैं, तो आप filter ऑप्शन का यूज कर सकते हैं। Filter MS Excel में बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है क्योंकि excel की वर्कशीट में जब रिकॉर्ड की संख्या बहुत अधिक हो जाती है, excel की वर्कशीट में जब रिकॉर्ड की संख्या बहुत अधिक हो जाती है, नंबर ऑफ रिकॉर्ड अधिक हो जाते हैं, तब हमें यदि किसी रिकॉर्ड को ढूंढना है, किसी रिकॉर्ड को सर्च करना है, तो काफी टाइम लग जाता है। इस समस्या का समाधान filter देता है। यदि आपके पास एक बड़ा डेटाबेस है, बड़ी टेबल है और उसमें आप कुछ क्राइटेरिया के आधार पर, कुछ कंडीशन के आधार पर यदि कुछ रिकॉर्ड को सर्च करना चाहते हैं तो आप filter ऑप्शन का यूज कर सकते हैं। Filter ऑप्शन होता क्या है, एक छोटी सी डेफिनेशन से आप इसको समझते हैं। लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा में से रिक्वायर्ड डेटा को शो करने के लिए filter का यूज किया जाता है। यदि आपके पास लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा है, बहुत अधिक मात्रा में डेटा है और आपको कुछ आवश्यक डेटा अकेला शो करना है, आपको कंप्लीट डेटा को शो नहीं करना है, आपको केवल उतना डेटा शो करना है जितने की आपको आवश्यकता है, तो आप filter का यूज कर सकते हैं। excel में जो filter है वह तीन तरीके से यूज किया जाता है। टाइप्स ऑफ filter excel में तीन तरीके से आप यूज कर सकते हैं। एक होता है सिंपल filter, एक होता है एडवांस filter और एक होता है रीअप्लाई filter. आज की जो हमारी वीडियो है इसमें केवल हम सिंपल filter को और reapplyfilter को सीखने वाले हैं, क्योंकि एडवांस filter अपने आप में एक बड़ा टॉपिक है, उसको हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। आज का जो वीडियो है यह केवल सिंपल filter और reapplyfilter ऑप्शन के लिए बनाया गया है। मैं अपने हर excel के वीडियो में हर टॉपिक के लिए आपको कुछ शॉर्टकट की भी लेकर आता हूं, क्योंकि excel में एक्सपर्ट वही है जिसको excel की शॉर्टकट की आती है। मैंने प्रीवियस जो भी टॉपिक आपको एक्सप्लेन किए हैं अपने चैनल पर, सभी की शॉर्टकट की आपको सिखाने का, बताने का प्रयास किया है। आज हम जो filter ऑप्शन भी पढ़ रहे हैं इसकी भी हम शॉर्टकट की देखने वाले हैं, सीखने वाले हैं, क्योंकि यदि आप excel में माउस से वर्क करते हैं तो आपका काफी समय वेस्ट हो जाता है। स्टेप्स का यूज कम करना है अपन को excel में। excel में आपको ज्यादा से ज्यादा काम शॉर्टकट की से करना है। तो आज जो हम filter ऑप्शन पढ़ने वाले हैं इसकी भी शॉर्टकट की होती है। यदि आपको सिंपल filter को एक्सेस करना है, सिंपल filter का यूज करना है, तो आप दो शॉर्टकट की का यूज कर सकते हैं। एक शॉर्टकट की होती है, आपको शिफ्ट प्रेस करना है, कंट्रोल प्रेस करना है और साथ में एल को प्रेस करना है। तो शिफ्ट कंट्रोल एल से आप filter अप्लाई कर सकते हैं अपनी टेबल पर। यदि आप यह शॉर्टकट की यूज नहीं करना चाहते हैं तो आप दूसरी शॉर्टकट की का भी यूज कर सकते हैं, ऑल्ट डी F F. आपको कीबोर्ड से ऑल्ट की को प्रेस करके रखना है, देन आप डी को प्रेस करेंगे और दो बार एफ को प्रेस करेंगे, दो बार आपको एफ को प्रेस करना है। तो यदि आप सिंपल filter को अप्लाई करना चाहते हैं तो आप दो शॉर्टकट की को यूज कर सकते हैं, जो भी आपको सूटेबल होती है। दूसरा एडवांस filter जो है यह हम अगली वीडियो में देखेंगे, लेकिन इसकी शॉर्टकट की क्या होती है, ऑल्ट ए क्यू। आपको अपने कीबोर्ड से ऑल्ट को प्रेस करके रखना है, देन ए प्रेस करना है और फिर क्यू को प्रेस करना है, तो आप एडवांस filter का यूज कर सकते हैं। और जो री अप्लाई filter है इसकी शॉर्टकट की होती है ऑल्ट कंट्रोल एल। आपको ऑल्ट को प्रेस करके रखना है, कंट्रोल को प्रेस करके रखना है, देन एल को प्रेस करना है। तो आज की वीडियो में हम केवल सिंपल filter को और रीअप्लाई filter को देखने वाले हैं। filter होता क्या है, यदि आपके पास अधिक मात्रा में रिकॉर्ड्स हैं, लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा है और आप आवश्यकता अनुसार कुछ डेटा शो करना चाहते हैं, कुछ डेटा सिलेक्ट करना चाहते हैं, तो excel में आप filter का यूज कर सकते हैं। filter को हम excel में तीन तरीके से यूज कर सकते हैं। सिंपल filter के रूप में, जो कि दो शॉर्टकट की से अप्लाई किया जाता है। एडवांस filter जिसकी शॉर्टकट की होती है alt A Q, next video में देखेंगे हम इसको। और एक होता है री अप्लाई filter जिसकी शॉर्टकट की होती है ऑल्ट कंट्रोल एल। तो ये तो था filter का Introduction. excel में filter होता क्या है, filter का क्या क्या यूज होता है, filter की क्या शॉर्टकट की होती है। अब हम filter को प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करने वाले हैं, filter का प्रैक्टिकल देखने वाले हैं। तो चलते हैं excel स्क्रीन पर, excel विंडो में, और देखते हैं filter क्या है। यहाँ पर मैंने excel में एक सैंपल डेटाबेस तैयार किया हुआ है। यह डेटाबेस स्टूडेंट रिकॉर्ड के लिए बनाया गया है। हम इसी डेटाबेस पर filter को अप्लाई करना सीखने वाले हैं। यह एक सैंपल डेटाबेस है, आपके पास हो सकता है किसी एम्प्लॉय का या किसी कंपनी का डेटाबेस हो। यह मैंने प्रैक्टिकली सीखने के लिए एक कॉलेज का या एक स्टूडेंट का डेटाबेस लिया है, जिस पर रोल नंबर है स्टूडेंट का, नेम है, क्लास है, सिटी है, pcpackage के मार्क्स हैं, फंडामेंटल के मार्क्स हैं, MS Access के मार्क्स हैं और टोटल के मार्क्स हैं। आप अपने अकॉर्डिंग आपकी टेबल पर filter को अप्लाई कर सकते हैं। तो यदि आप filter को अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास दो ऑप्शन होते हैं। आप होम टैब में sort and filter का यूज कर सकते हैं। sort and filter के अंदर आपको filter ऑप्शन प्राप्त हो जाता है। साथ ही साथ आप डेटा टैब के अंदर से भी filter ऑप्शन को एक्सेस कर सकते हैं। जो filter ऑप्शन है वह आपको दो जगह से प्राप्त हो जाता है, एक तो होम टैब के अंदर sort and filter पर, और एक आपको प्राप्त होता है यह डेटा टैब के अंदर filter नाम से। तो filter का यूज क्यों करना है, filter क्या होता है, थोड़ा सा इसको अपन समझ लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास ये 30 स्टूडेंट का रिकॉर्ड है, मेरी टेबल में 30 स्टूडेंट हैं। अभी इस रिकॉर्ड में, इस डेटाबेस में कई क्लास के स्टूडेंट हमारे पास एडमिशन लेते हैं और कई सिटी के स्टूडेंट होते हैं।
यदि अब मुझे केवल यह देखना है कि हमारे पास दमोह सिटी के कितने स्टूडेंट हैं, या मुझे यह देखना है जबलपुर सिटी के कितने स्टूडेंट हैं, या मुझे यह देखना है सागर सिटी के कितने स्टूडेंट हैं, तो मैं अपनी टेबल पर filter को अप्लाई कर सकता हूं। filter बहुत ही काम का ऑप्शन है। देखते हैं filter को अप्लाई कैसे किया जाता है। तो हमें सबसे पहले अपनी टेबल को सिलेक्ट करना होता है। या तो आप अपनी टेबल की हेडिंग को सिलेक्ट कर लीजिए या फिर कंप्लीट टेबल को सिलेक्ट कर लीजिए। तो मैंने अपनी टेबल की हेडिंग को सिलेक्ट किया, देन होम टैब में मैं जाऊंगा sort and filter पर। मैंने sort and filter पर क्लिक किया, यहाँ हमें एक ऑप्शन प्राप्त होगा filter. मुझे इस filter ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही मैं filter ऑप्शन पर क्लिक करूंगा, आप देख सकते हो जो हमारी हेडिंग है, जो हमारी टेबल का हेडर है, सभी हेडिंग्स के साथ एक एरो का साइन, एक ड्रॉप डाउन का साइन आ गया है, मतलब filter अप्लाई हो गया है। यदि आपकी हेडिंग पर ड्रॉप डाउन का आइकन आ जाता है, मतलब आपकी टेबल पर filter अप्लाई हो गया है। अब आपको केवल filter की कंडीशन लगानी है। इसको अंडू करते हैं, एक बार फिर से देखते हैं। आप या तो अपनी टेबल की हेडिंग्स को सिलेक्ट कर लीजिए या फिर कंप्लीट टेबल को सिलेक्ट कर लीजिए, जितने एरिया में आपने टेबल को बनाया है। सिलेक्ट करने के बाद आपको होम टैब में sort and filter पर जाना है, यहां से filter पर क्लिक करना है, आपकी टेबल में filter अप्लाई हो जाएगा। अब आपको केवल filter की क्राइटेरिया कंडीशन को सेट करना है। अभी हमने सीखा होम टैब से filter को अप्लाई करना। यदि आप चाहते हैं तो आप डेटा टैब में जाकर filter ऑप्शन पर भी क्लिक कर सकते हैं, आपका filter अप्लाई हो जाएगा। जब आपके हेडिंग्स पर, हेडर पर ड्रॉप डाउन आ जाते हैं, मतलब आपका filter अप्लाई हो गया है। अब केवल आपको क्राइटेरिया सेट करना है। जैसे कि मैं सिटी पर क्राइटेरिया लगाने वाला हूं, सिटी पर कंडीशन लगाने वाला हूं। मैंने सिटी के ड्रॉप डाउन पर क्लिक किया, आप देख सकते हैं बाय डिफॉल्ट यहां पर सिलेक्ट ऑल है। सिलेक्ट ऑल है मतलब जितनी भी सिटी है सभी सिटी का डेटाबेस, सभी सिटी के रिकॉर्ड अभी हमें दिखाई दे रहे हैं। लेकिन मुझे सभी सिटी के रिकॉर्ड नहीं देखने हैं, तो मैं सिलेक्ट ऑल के जो चेक बॉक्स है इसका टिक अनटिक कर दूंगा। मुझे केवल दमोह के रिकॉर्ड देखने हैं, तो यहां से मैं दमोह पर टिक करूंगा, यहां से मैं दमोह पर टिक करूंगा और ओके कर दूंगा। अब आप देख सकते हैं मेरे सामने केवल एक ही सिटी के रिकॉर्ड डिस्प्ले हो रहे हैं। कौन सी सिटी के? दमोह सिटी के। अभी मैंने सिटी पर filter को अप्लाई किया। इसी प्रकार से आप क्लास पर filter अप्लाई कर सकते हैं, नेम पर filter अप्लाई कर सकते हैं, रोल नंबर पर अप्लाई कर सकते हैं। इसको वापस हम सिलेक्ट ऑल कर देते हैं। जैसे ही सिलेक्ट ऑल करेंगे तो आप देख सकते हैं सारे सिटी के रिकॉर्ड्स आ गए हैं। अभी मैंने एक सिटी को filter किया था, आप चाहते हैं दो तीन सिटी को एक साथ filter करना है, तो मैंने यहां से दमोह को टिक कर दिया, जबलपुर को टिक कर दिया और भोपाल को टिक कर दिया। एक साथ अब हमारे सामने तीन सिटी के रिकॉर्ड दिखेंगे। तो मैंने filter में तीन सिटी को सिलेक्ट किया तो तीन सिटी के रिकॉर्ड दिख रहे हैं। अब यदि आप चाहते हैं एक साथ दो तीन Column पर filter को अप्लाई करना, अभी मैंने केवल सिटी पर filter अप्लाई किया है, अब हमें सिटी चाहिए है स्टूडेंट की दमोह, जबलपुर या भोपाल, तीन सिटी के स्टूडेंट हमें देखने हैं और साथ ही साथ केवल वह स्टूडेंट देखने हैं जो डीसीए कोर्स कर रहे हैं। तो हम क्लास वाले Column पर जाएंगे और क्लास में भी बाय डिफॉल्ट क्या है, सिलेक्ट ऑल है। हमें केवल कौन से स्टूडेंट का रिकॉर्ड देखना है, डीसीए के स्टूडेंट का। तो हमने डीसीए सेलेक्ट किया और ओके कर दिया। अब आप देख सकते हैं दमोह, जबलपुर और भोपाल में केवल वह स्टूडेंट हमारी टेबल में दिखाई देंगे जो डीसीए कोर्स कर रहे हैं। तो आप एक साथ मल्टीपल Column पर भी filter को अप्लाई कर सकते हो, सिंगल Column पर अप्लाई कर सकते हो या एक साथ मल्टीपल Column पर भी अप्लाई कर सकते हो। तो filter बहुत ही काम का ऑप्शन है। filter से आप लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा में से कुछ डेटा को सिलेक्ट कर सकते हो और साथ ही साथ जो डेटा आपने सिलेक्ट किया है, फॉर एग्जाम्पल मैंने यहां से सिलेक्ट किया गुना का डेटा, मुझे गुना के स्टूडेंट की टेबल अलग से बनानी है, एक न्यू टेबल बनानी है, तो मैंने गुना के स्टूडेंट के लिए एक filter को लगाया। यहां से इन सभी रिकॉर्ड को मैंने कंट्रोल सी से कॉपी किया और एक नई वर्कशीट पर जाकर मैंने इसको पेस्ट कर दिया। तो आप देख सकते हो जो नई वर्कशीट बनी है इसमें केवल कौन से रिकॉर्ड आ गए, अब गुना के स्टूडेंट आ गए, क्योंकि मैंने filter अप्लाई किया था। तो यदि आपके पास एक बड़ी टेबल है और उस बड़ी टेबल में से आप कुछ रिकॉर्ड को अलग करके एक नई टेबल बनाना चाहते हैं तो भी आप filter ऑप्शन का यूज कर सकते हैं। filter ऑप्शन बहुत ही काम का होता है। तो आप देख सकते हैं filter कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अभी हमने सिंपल filter को अप्लाई करना सीखा। आप एक सिंगल Column पर filter अप्लाई कर सकते हैं, आप एक साथ मल्टीपल Column पर भी filter अप्लाई कर सकते हैं। यह था सिंपल filter. अभी हमने filter को प्रोसेस के थ्रू अप्लाई किया था, अब हम filter को शॉर्टकट की के थ्रू अप्लाई करने वाले हैं। शॉर्टकट की से कैसे filter को अप्लाई करते हैं, अभी मैं पहले filter को हटा देता हूं। जो filter हमने अप्लाई किया था मैंने उसको हटा दिया है। हम यहां से अपनी हेडिंग्स को सिलेक्ट करेंगे और कीबोर्ड से प्रेस करेंगे शिफ्ट कंट्रोल एल। तो आप देख सकते हैं शिफ्ट कंट्रोल एल प्रेस करने पर filter अप्लाई हो जाता है। आपको यदि filter हटाना भी है तो आप शिफ्ट कंट्रोल एल का यूज कर सकते हैं। शिफ्ट कंट्रोल एल से filter अप्लाई भी होता है और वो डिसेबल भी हो जाता है, इनेबल भी होता है और डिसेबल भी हो जाता है। इसी प्रकार से एक और शॉर्टकट की मैंने आपको स्टार्टिंग में बताई थी, alt D F F. Alt D F F जो शॉर्टकट की है उससे भी आप filter को अप्लाई कर सकते हो और filter को हटा भी सकते हो। तो आपको filter का यूज क्या है ये तो आना चाहिए, साथ ही साथ शॉर्टकट की भी पता होनी चाहिए। तो ये था सिंपल filter, हमने इसको स्टेप्स के थ्रू, प्रोसेस के थ्रू चलाना सीखा, साथ ही साथ शॉर्टकट की से भी अप्लाई करना सीखा। जो एडवांस filter है उसको हम अगली वीडियो में कवर करेंगे। अभी हम री अप्लाई filter को सीखने वाले हैं। थोड़ा सा ध्यान दीजिए, जब आप filter को डेटा टैब से अप्लाई करते हैं, डेटा टैब से, अभी हमने केवल filter को ऐड किया है, filter लगाया नहीं, अप्लाई नहीं किया है। मान लो मैं यहां पर filter लगा देता हूं क्लास पर, मैंने यहां से बीसीए क्लास पर filter लगा दिया। अब केवल हमारी टेबल में कौन से स्टूडेंट दिखाई देंगे, जो बीसीए का कोर्स कर रहे हैं। आप देख सकते हो यहां पर करीब छह स्टूडेंट है जो बीसीए कर रहे हैं। हमने जो filter लगाया है यदि हम उसको हटाना चाहते हैं तो आप किस पर क्लिक कर दीजिए, डेटा टैब के अंदर filter के बाजू में ही आपको क्लियर नाम का ऑप्शन प्राप्त हो जाएगा। जो filter आपने लगाया है यदि उसको हटाना चाहते हैं तो आप क्लियर ऑप्शन का यूज कर सकते हैं।
आप इसको filter पे क्लिक करके भी हटा सकते हैं। आप यहां से जो भी filter अप्लाई करते हैं, जैसे कि मैंने यहां से फिर से एक filter लगाया डीसीए क्लास पर, और यदि मुझे डीसीए क्लास का filter हटाना है तो मैं क्या करूंगा, उसको क्लियर कर दूंगा, वापस हमारी टेबल नॉर्मल हो जाएगी, सारे रिकॉर्ड हमें दिखाई देने लगेंगे। तो filter को अप्लाई करना सीखा, filter को हटाना भी सीखा। अब हम सीखते हैं रीअप्लाई filter. फॉर एग्जाम्पल मैंने यहां से एक filter लगाया डीसीए क्लास पर। अब हमें केवल डीसीए क्लास के स्टूडेंट दिख रहे हैं। अब जो भी रिकॉर्ड हमारे सामने हैं वह केवल किस क्लास के हैं, डीसीए क्लास के हैं। फॉर एग्जाम्पल एक स्टूडेंट है जितेंद्र नाम का, जिसने डीसीए के स्थान पर बीसीए में अपना एडमिशन ट्रांसफर करा लिया। एक स्टूडेंट है जितेंद्र नाम का जो पहले डीसीए कर रहा था, लेकिन अब वो कह रहा हमें बीसीए करना है, तो हमने उसकी क्लास को क्या कर दिया, चेंज कर दिया। अब पहले से filter लगा हुआ है, ध्यान रखें, थोड़ा सा ध्यान दें, यहां पर filter पहले से लगा हुआ है क्लास पे किसका, डीसीए का, लेकिन जितेंद्र जो है वो कौन सा कोर्स कर रहा है, बीसीए कर रहा है। तो क्या डीसीए के filter में बीसीए का रिकॉर्ड दिखना चाहिए? नहीं दिखना चाहिए। यहां पर तो ये प्रॉब्लम है। तो यदि आप filter लगाने के बाद किसी डेटा को अपडेट करते हो, किसी डेटा को बदलते हो, तो आपको यहां से रीअप्लाई filter पर क्लिक कर देना है। रीअप्लाई का मतलब क्या है, अब आपने जो filter लगाने के बाद चेंजेस किए हैं वह अपडेट हो जाएंगे और हमारा डेटाबेस रिफ्रेश हो जाएगा। यह कब काम में आता है, जब आप एक बार filter को अप्लाई कर चुके हैं और उसके बाद यदि किसी डेटा को बदला जाता है और आप चाहते हो जो बदला हुआ डेटा है वह हमारे filter से हट जाए, तो आप रीअप्लाई filter का यूज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे यहां पर दिनेश नाम का जो स्टूडेंट है वो भी डीसीए कर रहा है, बाद में इसने एडमिशन ले लिया मान लो अपना पीजीडीसीए में, तो ऑलरेडी हमारा filter डीसीए क्लास पर लगा हुआ है। अभी हमें केवल डीसीए के रिकॉर्ड दिखना चाहिए, लेकिन पीजीडीसीए का भी एक रिकॉर्ड दिख रहा है, कौन, दिनेश। तो यदि आप इसको डीसीए वाले filter से हटाना चाहते हो तो आपको filter को रीअप्लाई करना पड़ेगा, और filter को रीअप्लाई आप यहां से कर सकते हैं, जो कि अभी हमने किया था। अब हम इसको शॉर्टकट की से अप्लाई करने वाले हैं। रीअप्लाई filter की शॉर्टकट की क्या होती है, ऑल्ट कंट्रोल एल। तो आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने ऑल्ट कंट्रोल एल को प्रेस किया, जो पीजीडीसीए का स्टूडेंट था वह डीसीए की लिस्ट से हट गया। तो आज की वीडियो में हमने नॉर्मल सिंपल filter को लगाना सीखा दो जगह से, होम टैब से और डेटा टैब से, शॉर्टकट की से भी अप्लाई करना सीखा, filter को क्लियर करना सीखा और filter को री अप्लाई करना सीखा। नेक्स्ट वीडियो में हम एडवांस filter को सीखेंगे, क्योंकि वह एक थोड़ा सा बड़ा टॉपिक है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे एडवांस filter को। आज की वीडियो को यहीं फिनिश करते हैं। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करें। यदि आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए, हम प्रयास करेंगे आपके हर क्वेश्चन का आंसर देने का। मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।